फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के लिए टेली के लिए एक नई क्लास लेके। पिछली वाली क्लास में हमने Debit note creditnote के बारे में पढ़ा था। आज हम godown के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले वही फंक्शन के साथ में एफ़ इलेवन, अगर आपके पास में लैपटॉप हो और डेस्कटॉप हो तो सिंपल एफ़ इलेवन। यहाँ आने के बाद में एफ़ टू प्रेस करें और एफ़ टू करने के बाद में ये रहा मेंटेन मल्टीपल godown, इनको यस करना है और बाकी जितने भी सारे ऑप्शन हैं उनको अपन क्या करेंगे, नो कर देंगे। सबसे पहले एस्केप से बाहर निकल के आ जाएंगे और इन्वेंट्री इन्फॉर्मेशन में आएंगे, जहाँ पे हम अपने godown बनाएंगे। तो यहाँ आते हैं, godown क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने दो godown बनाया, एक जयपुर और एक जोधपुर, या कोई भी आपको जो पसंद हो, दो godown हम बना लेते हैं। इसके बाद में एस्केप से बाहर निकल जाएंगे। सिंपल तरीका, accounting वाउचर में आएंगे, जहाँ पे हम हमेशा परचेज एंड सेल करते हैं। एफ नाइन प्रेस करते हैं और परचेज पार्टी का नाम बनाते हैं। ऑल्ट सी करके हम यहाँ पे पार्टी का नाम बना रहे हैं, संडी क्रेडिटर। ऑल्ट सी करके परचेज का ledger, नेम ऑफ आइटम जो भी हमें परचेज और सेल करना होगा। यूनिट के लिए ऑल्ट सी और यहाँ पे हम यूनिट बनाते हैं। ये सारे ledger और यूनिट में पहले से भी बना के रख सकता हूँ, लेकिन मैं आपके सामने बना रहा हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे। godown लेते हैं। जयपुर में मैंने जैसे टेन थाउजेंड क्वान्टिटी ली, रेट डाल दिया। ऐसे हम जोधपुर, यहाँ पे भी मैं कुछ क्वांटिटी लेता हूँ और रेट डाल देते हैं इसकी। ये हमने परचेज किया। अब हम सेल करते हैं। नेक्स्ट स्टेप के लिए एफ एट प्रेस करेंगे। पार्टी का नाम, मैं आप लोगों के सामने पार्टी का नाम बना रहा हूँ, सन्ड्री डेटर। ऑल्ट सी करके सेल का ledger, name of item space bar दबाएंगे, यहाँ से शुगर को सेलेक्ट करते हैं, stock लेते हैं। यहाँ मैंने पूरा stock लिया, सेलिंग प्राइस अपनी डाल देते हैं। फिर हम दूसरा godown लेते हैं, यहाँ से भी हम कुछ stock लेते हैं और सेलिंग प्राइस डाल के हम इसको सेल कर देते हैं। ये सिंपल परचेज और सेल हो गया। हम बाहर निकलते हैं, जो godown का मेन काम है, हम डिस्प्ले में आएंगे, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री में, godown में, और हम देखते हैं जयपुर में हमारे पास में कुछ भी stock नहीं है क्योंकि जितना था उतना हमने सेल कर दिया, और जोधपुर में अपने पास में stock है। तो अपन stock को ट्रांसफ़र करते हैं जोधपुर से जयपुर के लिए। तो इसके लिए हम इन्वेंट्री वाउचर में आएंगे, जो accounting वाउचर के वाउचर के जस्ट नीचे है। यहाँ आने के बाद में हमें जहाँ से stock ट्रांसफ़र करना होगा, देखिए यहाँ पे एक सोर्स लिखा हुआ है और यहाँ डेस्टिनेशन लिखा हुआ है। तो मैं stock को सेलेक्ट करता हूँ। जोधपुर से मैंने कुछ stock ट्रांसफ़र कर दिया जहाँ पे नहीं है, मीन्स जयपुर में हमारे पास में stock नहीं था, यहाँ पे मैं कुछ stock को ट्रांसफ़र कर देता हूँ। अब हम आके देखें कि stock ट्रांसफ़र हुआ है या नहीं हुआ, तो डिस्प्ले में आएंगे, Statement of inventory, godown and Jaipur में आते हैं। देखिए जयपुर में पहले आप हमारे पास में stock आ गया जो पहले जीरो था, और जोधपुर में भी अपने पास में stock आ गया। जो मेन इसका डिस्प्ले देखना है बैलेंस शीट, ये हमारे पास में पूरा का पूरा बैलेंस शीट का आप देख सकते हैं, बैलेंस शीट दिखाई दे रहा है। और प्रॉफिट एंड लॉस में आके हम प्रॉफिट एंड लॉस देख रहे हैं। तो आज हमने godown के बारे में पढ़ा, नेक्स्ट क्लास में हम कुछ और पढ़ेंगे।